हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे channel Akku Tricks And Tutorial में। फ्लिपकार्ट पर न्यू सेलर्स के दिमाग में एक सवाल रहता है कि कैसे लिस्टिंग करे और किन प्रोडक्ट्स की लिस्टिंग करे, तो आज के वीडियो में उन सेलर्स को जवाब मिल जाएगा। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको फ्लिपकार्ट पर कहां से वो ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स और स्टाइल या वर्टिकल देखना है, जहां से आप ये देख सके कि कैसे प्रोडक्ट्स की लिस्टिंग करनी है जो मार्केट में डिमांड में है, किस टाइप के पैटर्न या वर्टिकल की लिस्टिंग करनी है, यहां तक कि किस प्राइस में प्रोडक्ट लिस्ट करना है। तो अगर आप एक सेलर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप फ्लिपकार्ट, अमेजन, मीशो से रिलेटेड अपडेट्स और tips को मिस ना कर सके। अपने फ्लिपकार्ट सेलर पोर्टल को लॉगिन कर लेंगे और मैन पेज पर ही आपको ये धमाका सिलेक्शन का एरिया शो हो जाएगा। अगर आपको शो नहीं हो रहा है तो आप ऊपर मेन्यू में ग्रोथ पर टैप करके वहां से ग्रोथ सेंट्रल पर क्लिक कर देंगे तो हमारा धमाका सिलेक्शन वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहां से अदर रिकमेंडेशंस में धमाका सिलेक्शन पर क्लिक कर देंगे तो हमें यहां पर हमारे अकाउंट से रिलेटेड वर्टिकल शो हो जाएंगे, जिन्हें हम अपने इंटरेस्ट के हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहां पर हमें कुछ प्रोडक्ट्स दिख जाएंगे। इनमें हमें अच्छे से उस प्रोडक्ट को ढूंढना है जिसको हम यहाँ पर बताई हुई प्राइस में लिस्ट कर सके। अब हमें इस धमाका सिलेक्शन वाले एरिया में अपने प्रोडक्ट्स कैसे लिस्ट करने हैं वो जानते हैं। यहाँ पर एक kurtas and kurtis for women का सिलेक्शन दिख रहा है जिसमें हम अपना प्रोडक्ट लिस्ट कर सकते हैं। इसके लिए हम किस टाइप का प्रोडक्ट लिस्ट करना है उसकी डिटेल्स हमें यहाँ मिल जाएगी। इसमें हमें सबसे पहले प्राइस रेंज शो कर रही है, इसी प्राइस रेंज में अपने प्रोडक्ट को लिस्ट करना है। यहाँ पर जो प्रोडक्ट का टाइप, पैटर्न और ओकेशन दिखा रहा है, हमें भी उसी टाइप का प्रोडक्ट लिस्ट करना है और लिस्टिंग करते वक्त यही डिटेल्स डालनी है। नेक्स्ट हमें डिफरेंट स्टाइल का प्रोडक्ट सिलेक्शन दिख रहा है। इसमें भी प्राइस रेंज, टाइप, पैटर्न और ओकेशन दिखा रहा है। यहाँ पर स्क्रॉल करके हम जिस कैटेगरी में प्रोडक्ट सेल करते हैं उसके सिलेक्शन के हिसाब से उन सिलेक्शन को या तो सेव कर लेंगे या डायरेक्ट यही से उस सिलेक्शन में लिस्टिंग कर सकते हैं। मान लीजिए कि हमें इस सिलेक्शन में अपना प्रोडक्ट लिस्ट करना है तो सिंपली हम लिस्टिंग्स में जाएंगे और ऐड न्यू लिस्टिंग पर क्लिक कर देंगे, या फिर इस सिलेक्शन के नीचे हमें दिया हुआ है ऐड लिस्टिंग, यहाँ पर क्लिक करके भी हम इस सिलेक्शन में अपने प्रोडक्ट को लिस्ट कर सकते हैं। पर लिस्टिंग करते वक्त हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें जो प्राइस रेंज, प्रोडक्ट का टाइप और ओकेशन वहां पर दिया हुआ है वही डालना है। अगर कोई एक एट्रीब्यूट भी आप गलत डालते हो तो आपकी लिस्टिंग उस सिलेक्शन में नहीं ऐड होगी और फिर हमें वो बेनिफिट और विजिबिलिटी नहीं मिल पाएगी जो उस सिलेक्शन में प्रोडक्ट ऐड करने पर मिलेंगी। ये तरीका भी एक तरह से मैपिंग की तरह ही है, बस इसमें डिफरेंस इतना है कि मैपिंग में हम दूसरे के प्रोडक्ट को सेम अपने अकाउंट में लिस्ट करते हैं और इस तरीके में हम अपने प्रोडक्ट को इस सिलेक्शन वाले स्टाइल्स में अपना प्रोडक्ट ऐड करते हैं। ये तरीका ऑन ब्रांड बिल्डिंग में बहुत हेल्पफुल रहता है, जिससे आप अपने प्रोडक्ट की विजिबिलिटी काफ़ी बढ़ा सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आगे इस टॉपिक पर हम एक लॉन्ग वीडियो बहुत जल्द डालेंगे जिसमें मैं आपको धमाका सिलेक्शन में प्रोडक्ट को लिस्ट करके दिखाऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। जब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज, टेक केयर।